हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारी इस यूट्यूब चैनल पे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Battleground mobile India app को, यानी कि Bgmi app को किस तरीके से रीसेट कर सकते हैं। तो गाइस, अगर आप अपनी Bgmi app को रीसेट करना चाहते हैं तो वीडियो को कहीं पर भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के आगे की ओर ले जाते हुए। गाइस, अगर आप Bgmi app को रीसेट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग पर आ जाना होगा। तो फ़ोन की सेटिंग पर आने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ आ जाना है। आप यहाँ पर जैसे ही नीचे आएंगे अपने फ़ोन में कहीं पे आपको ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट का भी ऑप्शन मिल सकता है। तो आपको दोनों में से जो भी ऑप्शन दिखे सिंपली आपको उस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
एन
जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको सी ऑल ऐप्स का एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली यहाँ पे आपको ये वाला ऑप्शन जहाँ पर भी देखे इस पर क्लिक कर देना है। एंड इस पर क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में जितने सारे ऐप डाउनलोड होंगे वे सभी ऐप यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे Bgmi app को खोज लेना है। अगर आपको ये ऐप को ढूंढने में यहाँ से दिक्कत हो रहा है तो आपको ऊपर में सर्च बार का भी ऑप्शन दिया गया है। आपको यहाँ पे सिंपली Battleground mobile India लिख लेना है।
तो आप
यहाँ पे जैसे ही Battleground mobile India लिखेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपको बैटल ग्राउंड ऐप नज़र आ जाएगा। तो सिंपली यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, यानी कि इस ऐप पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको स्टोरेज एंड कैच का एक ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
तो देना है।
जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा, एक आपको क्लियर स्टोरेज का मिल जाएगा एंड एक आपको क्लियर कैच का मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्लियर कैच वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
तो है।
जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद यहाँ पे आपको और एक ऑप्शन बचेगा क्लियर स्टोरेज का। तो आप यहाँ पे जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप अपनी Battleground mobile India app से लॉग आउट हो जाएंगे। तो गाइस, यहाँ पे आपको जो क्लियर स्टोरेज का ऑप्शन दिखाई दे रहा है ना, आपको इस वाले ऑप्शन पे भी क्लिक कर देना है।
जाएंगे।
एंड जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको डिलीट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली आपको डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड गाइस, अब आप यहाँ पे सोच रहे होंगे अगर आप यहाँ पे डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो क्या आपके बैटल ग्राउंड ऐप से कोई चीज़ हट जाएगा?
है।
तो बिल्कुल भी नहीं हटेगा। आपके बैटल ग्राउंड ऐप में जो भी डाटा थे वो सभी डाटा आपके बैटल ग्राउंड ऐप में मौजूद होगा। आपके बैटल ग्राउंड ऐप से कुछ भी डाटा डिलीट नहीं होगा। यहाँ पे डिलीट करने का मतलब है आपके इस ऐप में जो भी जंक्स फाइल्स थे या फिर ये ऐप जितना एक्स्ट्रा डाटा कवर करके रखे थे अपने अंदर में, वो सारा चीज़ यहाँ से हट गया है।
यहाँ
अब जब इस ऐप को आप ओपन करेंगे तो ये ऐप आपके फ़ोन में अच्छी तरीके से वर्क करेगा।
एंड
इस ऐप को चलाते वक्त आपको किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो गाइस, बैटल ग्राउंड ऐप को कब रीसेट मानना चाहिए? तो गाइस, बैटल ग्राउंड ऐप को तब रीसेट मानना चाहिए जब ये ऐप आपके फ़ोन में सही तरीके से वर्क ना करे और इस ऐप को यूज़ करते वक्त आपका फ़ोन हैंग करे। तो उस स्थिति में गाइस आपको समझ जाना है बैटल ग्राउंड ऐप कोई एक्स्ट्रा फाइल्स या फिर एक्स्ट्रा डाटा को कवर करके रखा है अपने अंदर, तो उस स्थिति में आपको बैटल ग्राउंड ऐप को रीसेट मानना बहुत ही ज़रूरी होता है।
कि में
तो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको जो भी प्रोसेस बताया हूँ उस प्रोसेस की हेल्प से आप इस ऐप को रीसेट कर सकते हैं। तो उम्मीद करूंगा आपको इस वीडियो से ज़रूर हेल्प मिली होगी। गाइस, अगर इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिला होगा तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का thank you very much.